स्मॉल प्राइस IPO पैसा लगाया जा सकता है। आजकल ये बड़े फेवर में है, फ्लेवर में है, तो चलते हैं।
पैसा लगाया जी।
देखिए एक सौ सतानवे से दो सौ सात रुपए का प्राइस बैंड है।
जी।
इशू की साइज 500 करोड़ की छोटा इशू है, 2000 करोड़ की कंपनी है। तो आपको पता है स्पेशली फिर जब डिफेंस सेक्टर से हो तो लोगों का रुझान बन ही जाता है। आ, तो ये ये एक सबसे बड़ा कारण है कि इस इशू में आप पैसा लगा सकते हैं। लिस्टिंग पर भी बन सकता है, लॉन्ग टर्म के लिहाज से भी लगा सकते हैं। और इस दोनों तरह से पैसा लगाने के पीछे वजह क्या है वो बता दूं। पहले पॉजिटिव समझ लीजिए। सबसे बढ़िया और पॉजिटिव कारण जो दीप इस कंपनी को लेकर नजर आता है वो कंपनी का प्रमोटर्स का बैकग्राउंड है। क्लीन प्रमोटर है। कंपनी के प्रमोटर्स पर, डायरेक्टर्स पर, कंपनी पर किसी तरह का कोई क्रिमिनल प्रोसीडिंग नहीं है। आजकल ऐसी नीट क्लीन कंपनियां मुश्किल से मिलती है।
मुश्किल से मिलते हैं, बिल्कुल।
अच्छे प्रमोटर्स, साफ सुथरे प्रमोटर्स। और दूसरा ये कि इस सेक्टर का अनुभव काफी अच्छा है, उनके प्रमोटर्स का काफी अच्छा एक्सपीरियंस, तो टेक्नोक्रेट्स हैं और इस फील्ड का अनुभव रखते हैं जो डिफेंस से जुड़े कारोबार में है कंपनी, तो उस लिहाज से पहली चीज है।
हम्म। जी। एब्सोल्युटली।
दूसरा है कि क्योंकि डिफेंस से जुड़ी हुई कारोबार की इस सेक्टर में जबरदस्त ग्रोथ आउटलुक है। भारत लगा आत्मनिर्भर बनने की तैयारी में और पूरा का पूरा डिफेंस में अब आप देखिए जो खर्चा हो रहा है वो भारतीय कंपनियों से लिया जा रहा है। यह कंपनी क्या करती है, जो कोई भी ऑर्डर विदेशी कंपनियां लेती है उन विदेशी कंपनियों को तीस परसेंट काम भारतीय कंपनियों से करवाना जरूरी है। तो ये जो तीस परसेंट वाला हिस्सा है वो पूरा ये करती है।
जी।
ऑर्डर बुक ऑलरेडी पच्चीस सौ छब्बीस सौ करोड़ की दो साल की ऑर्डर विजिबिलिटी है और आगे मिलेंगे तो बिजनेस अच्छा रहेगा आगे भी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। और डिफेंस में क्या है, हर कोई कंपनी आसानी से जल्दी से घुस नहीं सकती, स्पेशलाइज फील्ड है ना, और सिक्योरिटी से जुड़ा हो तो हर कोई आदमी ऐसा है, मैं आज शुरू सोचूं कि मैं भी आ, कुछ डिफेंस का बनाना शुरू कर दूं, पॉसिबल नहीं है।
जी। हम्म। यस सर, करेक्ट। हम्म, ऐसा नहीं होगा। हम्म।
हाँ, सो इसलिए ये दूसरी चीज है। तीसरी चीज, वैल्यूएशंस आकर्षक है। हालांकि एकदम clear cut peer to peer compare करना थोड़ा सा मुश्किल है, अलग अलग साइज की कंपनियां हैं, अलग अलग बिजनेस की कंपनियां हैं, और ये कंपनी डायरेक्टली डिफेंस में नहीं होकर डिफेंस कंपनियों के लिए सप्लाई करने का काम करती है, इसलिए इनको वैल्यूएशन सस्ता रखना जरूरी था जो इन्होंने किया।
किया।
तो 20-22 के मल्टीपल पर महंगा नहीं है स्टॉक, तो उस लिहाज से मुझे लगता है कि प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है और मल्टीपल ठीक है, सो आपके लिए गुंजाइश छोड़ता है लिस्टिंग के बाद थोड़ी अपसाइड की, ये पॉजिटिव है।
ओके।
लेकिन इनके साथ एक दो नेगेटिव्स भी हैं जो मैं आपको बता दूं। पहले तो ये कि जो इनके क्लाइंट्स हैं, तीन क्लाइंट्स से 97 परसेंट बिजनेस आता है। हाँ, उसमें से भी एक जो है इसराइल वाली कंपनी आई ए आई, ये लगभग लगभग आधा सैंतालीस परसेंट बिजनेस इसी का देती है।
कंसंट्रेशन बहुत है। जी। हम्म। हम्म।
तो मतलब कुछ ही लोगों के लिए काम कर रहे हैं, धीरे धीरे बढ़ेगी साइज, बढ़ेंगे भी। कई बार होता है कि आपको एक कहते हैं ना कि गॉड फादर चाहिए, एक का बिजनेस मिल गया और उसके दम पे आप शुरू करो, फिर धीरे धीरे बढ़ते रहते हो।
बाकी मिलता रहता है।
हो सकता है कंपनी उस स्टेज पे हो जहां एक से तीन क्लाइंट, तीन से हो सकता है दस क्लाइंट करे, धीरे धीरे बढ़ाए। दूसरी बात, फाइनेंशियल्स ये थोड़े से मतलब जैसा मुझे चाहिए वैसे नहीं है स्टेबल नहीं है।
अच्छा।
हम्म। उसका एक कारण जो मैं समझाऊं वो हो सकता है कई बार क्या होता है कि टेक्नोक्रेट्स होते हैं वो थोड़ी फाइनेंशियल की समझ कम रखते हैं। हम्म। ये मुझे इनके फाइनेंशियल्स में दिख रहा है कैसे? एक इनके मार्जिन कम ज़्यादा बहुत हो रहे हैं फ्लक्चुएट बहुत हो रहे हैं। दूसरा मुनाफा है लेकिन कैश फ्लो पॉजिटिव नहीं है। Last year cash flow negative थे पहली तिमाही में कैश फ्लो नेगेटिव था। जबकि अच्छा खासा बैंक बैलेंस है एफडी करवा रखी है लोन भी ले रखा है।
हम्म।
तो कुछ ना कुछ मुझे लगता है कि फाइनेंशियल मैनेजमेंट थोड़ा सा शायद इनको बेटर करना पड़ेगा।
बेटर करना है।
आ, वो नहीं हो और ज़्यादा प्रॉफिट जो आ रहा है वो अदर इनकम से आ रहा है।
हम्म।
मतलब वो एफडी वगैरह पे जो ब्याज आ रहा है वो प्रॉफिट बढ़ा रहा है। सो, और, और IPO का भी पैसा आ रहा है तो थोड़ा बहुत ये डेट रिपेमेंट कर रहे हैं। सो I think थोड़ा सा फाइनेंशियल मैनेजमेंट और अच्छा कर लेंगे तो कंपनी की बैलेंस शीट मज़बूत हो जाएगी। ऐसा नहीं कि प्रॉब्लम है लेकिन मैनेजमेंट बराबर नहीं। एक तो ये होता है मैनेजमेंट परफेक्ट होता है।
मैनेजमेंट बराबर है।
सो I think वो थोड़ी सी स्टेबिलिटी आ गई ना फाइनेंशियल्स में तो कंपनी और बेहतर हो जाएगी। तो इन सबको देखते हुए जो बढ़िया चीज़ें हैं उनको ध्यान में रखते हुए और जो risk है वो लिमिटेड मिनिमम है उसको देखते हुए इस IPO में पैसा लगाना चाहिए।
लॉन्ग टर्म और लिस्टिंग के दोनों लिहाज से लगा।
दोनों ही लिहाज से लगा सकते हैं दोनों ही लिहाज से लगा सकते हैं। लॉन्ग टर्म सोच के लगाए शॉर्ट टर्म में बन जाए तो बहुत बढ़िया। नहीं बने तो भी कोई बात नहीं लॉन्ग टर्म के लिए तो रखिए।
अंडरस्टूड सर तो चलिए इशू में पैसे लगाने की सलाह है ये क्लियर व्यू आ रहा है अनिल जी।